और का कि नहीं दलित का बेटा इस मेर की कुर्सी पर नहीं बैठ सकता कर प्रदर्शन किया दोनों तरफ के पार्षद मेज पर चरकर सदन के अंदर हंगामा किया इस दोरान बिजेपी के पार्षद MCD सदन में नास्ते दिखाई दिये वहीं अब आदमी पार्टी ने जहां बिजेपी को दलित विरोधी बताया है दिल्ली मेर जिनाओ को वैल जी विने सक्सेना दोरा इस्तागित करने के बाद आज MCD सदन की बैठक बुलाई गई बैठक के शुरू होते ही आम आदमी पार्टी और बिजेपी के पार्षदों ने जम कर हंगामा मचाना शुरू कर दिया आम आदमी पार्टी, कॉंग्रेस, गठवंदन और बिजेपी दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ नारे बाजी करने लगे आप पार्षदों ने विरोध प्रदर्शन करते हुए आरोफ लगाया कि बिजेपी दलित को मेर नहीं बनने देना चाहती आम आदमी पार्टी ने बिजेपी को दलित विरोधी बताते हुए सदन के बाहर प्रदर्शन किया आप पार्षदों के साथ विदायक भी प्रदर्शन में सामिल हुए वहीं सदन में मेर ने कहा कि एलजी ने मेर चुनाओ कराने के लिए पीटा सीन अधिकारी नामिल नहीं किया यही सविदान की हत्या है मेर ने सदन की बैठा के इस्तगीत कर दी आज बीजेपी ने दिल्ली के अंडर बाबा साहथ डॉक्टर भीमराम बेटकरजी ने जो अधिकार दिया था कि पांच साल में एक बार दलित का बेटा मेर की कुर्सी पर बैठेगा वो अधिकार खतम कर दिया दिल्ली में भी चुनाओ खतम कर दिया और कहा कि नहीं दलित का बेटा इस मेर की कुर्सी पर नहीं बैठ सकता बीजेपी न का न दलित का बेटा मेर की कुर्सी पर नहीं बैठेगा यह मेर की कुर्सी अपवित्र हो जाएगी अगर दलित का बेटा मेर की कुर्सी पर बैठेगा और अपना एक मोहरा तयार किया एल जी भाजपा के एल जी ने कहा बगएर मुख्य मंत्री के सलाह के हम प्रिजाइडिंग ऑफीसर की नियुक्ति नहीं कर सकते यह भाजपा के एलजी का बयान है याद रखियेगा यह हो पत्र जहां मुख्य मंत्री की सलाह के बगएर यह पत्र आपको दे देंगे अभी जहां मुख्य मंत्री की सलाह के बगएर सत्या सर्मा को नियुक्ति किया गया प्रिजाइडिंग ऑफिसर मेयर के चुनाओं में बगएर मुख्य मंत्री के सलाह को माने हुए दूसरी बाद दलित ब्रियोधी भाजपाईयों से मैं पूछना चाहता हूँ तुमने चंडीगर में यही काम किया चंडीगर में भी एक सफाई कर्मी का बेटा जब मेयर की कुर्सी पर बैठने जा रहा था तो भाजपाईयों ने उसके वोट की चीर फाड़ करके उसके वोट में गरबड़ी करके चंडीगर मेयर एक सफाई कर्मी के बच्चे को बनने से रोका था और इतना ही नहीं किया एलजी ने पिछली बार दस भाजपा के कारकरताओं को पारसद नामित कर दिया शुकरवार को हुई प्रेस कॉन्फरेंस कर आमादी पार्टी के राजेसवासांस संजय सिंग ने कहा कि बिजेपी वाले देश में दलितों और पिछडों को आगे बढ़ते हुए नहीं देख पा रही है ये लोग दलितों को रोपने की शाजिस रच रहे हैं दिल्ली एमसीडी में इस बार दलित समाज का मेयर बनना था लेकिन इन्होंने चुनाव रद करके अपनी दलित विरोधी मानसिक्ता और सविदान को खतम करने का एक और प्रमाण दिया है राजेसवासांसर ने कहा कि बाबा सहाब ने सविदान में अधिकार दिया है कि एमसीडी के मेयर पद पर एक बार दलित समाज का व्यक्ति बैट कर सेवा करेगा बिजेपी से ये देखा नहीं गया और इन्होंने ही चुनाव रद कर दिया इस बार इनके दलित और सविदान विरोधी इस काम में मोहरा बन बिजेपी के लिए अलजी सहब आज जब दलित का बेटा दिली का मेर बनने वाला था तो इन्होंने शाजिस करके मेर का चुनाव ही रोग दिया